देखते हैं आपके परसन इस वक्त आपके लिए क्या सोच रहे है और थर्ट पार्टी के लिए क्या सोच रहे है ठीक है आपको कर देना है एक लाइक फटाफट लाइक कर दो और इन्हों इसको ग्राटिटूड सेंड जरूर करना है ठीक है अब देखते हैं पहले तो आपके सबसे पहले कार्ड एट आपके परसन आपको छोड़कर जा चुके हैं और इस बात का इस अंसान को रिग्रेट है बहुत जादा दुख है और वो डिप्रेशन सा हाल हो गया है उनको लगता है उनको समझ में आ चुका है कि यह जो भी हो रहा है ठीक नहीं हुआ वह जो आपको चले गए हैं तब से कोई भी रात कोई वी रात यह एंसान च्यास से नहीं सो पाया है वेब्न यही आपके opener को लगता है कि कुछ लोग के लिए ऐसे भी हो सकता है कि आप दोनों के बारे में अगर कोई गॉसिप कर रहा है तो इस इंसान को वह बाती भी बहुत ज्यादा को में आपको निम्हें बाते कि रहे र्प अब कि अपशतावा है मुझे लगते कि आपके बहुत ज्यादा इस वक्त आपके ऊपर वाच्च करें आप नहीं आप क्या करें हो आपके लाइफ में क्या चल रहा है और कभी-कभी इस इंसान को ऐसा भी लगता है कि उसने जो डिसिजन लिए बहुत गलत लिए ठीक है और आशी है यहाँ पर लिब्रा एक विरस जेमिना हैं कैंसर स्कॉर्पियों पाइसी है आपके परसन इस रिष्टे में जो कुछ भी हुआ या तो हाला के उपर उनको बहु किया है आपके साथ आप उनकी बात नहीं मानोगे king of source के energy है यह आप ठीक है उनको लगता है कि आप बात सुनने के mood में नहीं हो यह आपके लिए आपके partner के energy है कि वो चाहते तो है आपके तरफ आना आपको call करना message करना लेकिन उनको लगता है कि आप गुस्से में हो आप निकाला है three of source आपके person का दिल टोटा है आपके person के लिए मुझे ऐसा लगते कि यह जो third party है इस अंसान ने यह जो third party है इसने आपके partner को third party में डाल दिया है और आपके partner को बहुत ज़्यादा तकलिफों का सामना करना पड़ रहा है सबसे पहले कार्णी बता दिया कि इनसान third party को लेकर कितना ज़दा नाराज है और वो बड़ा परिशान हो रहा है कि उसको क्या करना चाहिए उसको इस दर्द से कैसे निकलना है यह बड़ा एक्वेरस जेमिना है ठीक है और क्या है यह परिशन जैसे कि गिरफ्थ हो चुका है third party में इसको देखो क्या हो रहा है इसको आपके पास आना है आपको छोड़कर जाने का जो दर्द है जो दुख है इस अंसान से आप बरदाश नहीं हो रहा है अंसान चारों तरप से अपने आपको ट्राफ फिल कर रहा है ठीक है और क्या है और देखते हैं कि आपके person third party के लिए क्या सोच रहा है क्योंकि यह बहुत ही जाट ट्राफ फिल कर रहा है गाईज seven of wands मुझे ऐसे लगते कि third party नहीं या तो इस इंसान को ब्लॉक करके रखा है या आपके partner ने third party को ब्लॉक करके रखा है ऐसी energy मुझे दिखा दे रहे है या आपर दोनों के बीच में जो situation चल रहे है जगड़े ही जगड़े चल रहे है मुझे ऐसे लगते कि आपके partner अकेले है और यह जो third party या तो उसके friends है उसके साथ और जो इस इंसान को torture कर रहे है mentally torture कर रहे है ऐसा भी कुछ मुझे बहुत ज़दा energy आ रहे है क्योंकि देखो seven of wands यह इंसान अकेला लड़ रहा है सबसे ठीक है आपके person के हो सकता है कि यह जो third party यह तो उसके अपने दोस्तों को साथ लिया है या तो उसने अपने परिवार का साथ लिया है और आपके person को इस कदर परिशान किया जा रहे है कि आपके person बहुत ज़दा mentally torture हो रहे हैं और उपर से हो सकता है कि इस इंसान को ब्लॉग भी कर दिया है, और क्या है, देखो, रो रहे है आपके पार्टनर, इस इंसान को रो ना आ रहा है, इस इंसान को ऐसा लगता है, कि देखो, इस इंसान ने कितना कुछ दिया, उस थर्ड पार्टी के लिए, जो कुछ भी वो दे ऐसे भी अनर्जी है की आपके पार्टन को लगता आपकी पर्प्रों को देख को गैस बार-बार ऐसा लगता है कि इन दोनों का जो रिष्ता था सिर्फ फीसीकली रिष्ता था आपके पार्टन के दुर्प बहुत अट्रक्शन फील're करते थे और इस Online status बना और उस इंसान ने बहुत जल्बासी में decision लिया था past में आपको छोड़कर जाने का भी decision fast लिया और इस इंसान third party के पास ही जो attraction की budget से गया वो decision पर उसे fast लिया और इसकी budget उसको आज बहुत regret है और देखो मुझे तो ऐसा लगता है कि इसको बहुत इस बज़ा से भी तक्लीफ हो रहे है कि उसने हर डिसिजन गलत लिया आपको लेकर और आज वो खुद इस दर्द में दिखाई दे रहा है देखो थर्ड पार्ट है इस इंसान का दिल तोड़ा है इस इंसान ने आपका दिल तोड़ दिया थर्ड पार्ट है इस इंसान का दिल तोड़ दिया ठीक है तो ये बात यहाँ पर आई है अब देखते हैं इस डेक से क्या कुछ आता है आपके पार्टनों को ऐसा लगता है कि जब भी वो आपके बार में सोचते हैं तो वो अपनी comfort zone से बाहर ही नहीं निकल पाते हैं कोई डर इस इंसान के मन में है कैस देखो यहाँ पर भी कोई डर है इस इंसान के मन में जो एंसान उस डर से बाहर नहीं निकल पार है जैसे कि rejection का डर बहुत बढ़ा डर हो सकता है आपको छोड़कर बहुत थर्ड पार्टी के पाथ चला गया तो डर हो सकता है उनके मन में और आपके पार्टनर को ऐसा लगता है कि यह जब से थर्ड पार्टी के पाथ चला गया है उसको ना कोई चीज है मतलब उसने बहुत कुछ किया बहुत कुछ किया थर्ड पार्टी के लिए लेकिन उसको कुछ भी नहीं रिटन मिला है तो इस बात से आपका परसन बड़ा है बड़ा परिशान है आपको गाइडस है कि आपको law of attraction को apply करना होगा जो कुछ भी आप चाहते हो इस इंसान को वापस पाना चाहते हो तो law of attraction को apply करो आपका partner definitely वापस आएगा आपको खुद को हील करने के लिए कहा जारा इस वक्त बहुत जरूरी है आपको खुद को हील करना मुझे सरी देखो गैस मुझे ऐसा लगते कि आप में से बहुत लोग ऐसे ही कि आपको भी इस इंसान के लिए आकर्शन होता है आपका भी मन करता है इस इंसान को मिलने का तो जो जुनून है आपके अंदर एक तो अगर आपके अंदर गुस्सा है तो उस गुस्से पर सही जग़ पर और क्या है success मिलेगा आपको चाहे प्यार में हो चाहे अपने करेर में हो आपको जरूर जरूर success मिलेगा number six और क्या है आपके लिए guidance सबसे पहला harmony जिस भी चीज का इंतजार कर रहे हो जो भी harmony आपको अपने जिवन में चाहिए definitely Definitely वो सब कुछ आपको मिलेगा guys परेशान आपको नहीं होना है बिल्कुल भी चंता आपको नहीं करने है Power आपको आपनी हिम्मत नहीं हरने है जब तक आप नहीं हिम्मत आरते हो तब तक आप जिंदगी में हरते नहीं हो जिस दिन आप हिम्मत हारोगे तो हार जाओगे तो universe कहना चाहते है angels कहना चाहते हैं कि आपको हार तो नहीं माननी है ठीक है और क्या है wisdom गजब का wisdom है आपके अंदर इस्तमाल नहीं कर रहे हो आप बहुत कुछ हासिल कर सकते हो जिस चीजों को पढ़ कर या जिस लोगों को सुनकर आपको बहुत ज्यादा आप मोटिवेशन आपको मिलता है आप बहुत इंस्पार होते हो तो डेफिनेटली आपको यह करना चाहिए ठीक है बहुत सुकून मिलेगा आपको और एक ताकद एक पावर आईगी आपके अंदर और healing वापस healing का काड़ा है देखो मतलब कितनी जरुरत है आप लोगों को healing की जो आप नहीं कर रहे हो तो खुद को heal करो कुछ तो करो ताकि आप खुद को heal कर पाए देखो यहाँ पर भी वही energy है और यहाँ पर भी healing का ही काड़ा है तो कितना जरूरी हो गया है आप लोगों को कुद को हील करना ठीक है तो ये कुछ बात यहाँ पर आई है युनिवर्स की तरफ से देख लेते हैं आपको और एक मैसेज आपको अपने फ्यूचर के लिए देखते हैं क्या कुछ मैसेज है आपके लिए आपको कहा जा रहा है कि अगर आपको अभी लगता है कि आपको बहुत बड़ा कोई भी गोल हो सकता आपको आपको लाइफ में कुछ भी अच्चिव करना है अगर आपको लगता है कि आप उस तक नहीं पहुच पारे तो आपको कहा जा रहा है कि आपको छोटी-छोटी ठीकी कि छोटी-छोटी सेडिया आगे बढ़ते जाना है एक दम नहीं हो सकता कुछ भी एक रात में नहीं होता है तो धीरे-धीरे-धीरे-धीरे सक्सेस के सेडिया आप चड़ोगे डफिनेटली आप सक्सेस्फुल पोने वाले हो ठीक है और क्या है मुझे आपर ऐसे भी एनर्जी है कि आप बहुत ज़दा हाड़ वर्क तो करते हो लेकिन उसके बदले आपको जो मिलना चाहिए ठीक है वो आप नहीं हसिल कर पा रहे हो कुछ लोगे आपर ऐसे भी है कि आप इतने ज़्यादा विहनत करे हो कि आपके हेल्थ के उपर उसका ब इस्तमाल करना है जो भी आप करोगे उसमें अगर आप सकसेस्पुल होना चाहते हो अगर आप जो कुछ भी इस थर्ड पार्टी के बारे में सोच रहे हो या अपने जीवन के बारे में सोच रहे हो तो आपको अपने इंड़िशन पावर का सक्वाल करना है ठीक है और यह भी energy आपर आई है, तो यही कुछ बाते हैं जो यहाँ पर आपको guidance दी जा रही है, तो आपके partner आपके लिए तड़प रहे हैं, इसमें कोई doubt नहीं है, वो बहुत जादा आपके दर आने के लिए लालाई थो रहे हैं, बैलन्स करना चाहते हैं, ठीक है, तो attention लेने के करना चाहते हैं, बैलन्स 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 करना चाहते ह